आज हम आपको सिखाएंगे आप घर पे चने और kofte कैसे बना सकते हैं। चने की दाल तो winter में सबको ही बहुत पसंद है, काफ़ी ज़्यादा tasty बनती है। और हमने आपके लिए बहुत ही easy क्विक और tasty recipe लाई है चने की दाल और मटन kofte की। आप ये ज़रूर फॉलो कीजिएगा स्टेप बाय स्टेप। यहाँ हमने लिया है मिन्स्ड मीट आधा किलो, इसको हम डालेंगे food प्रोसेसर में। साथ में डाल देंगे दो प्याज गंड, फिर डाल सकते हैं आप कोरिएंडर और पुदीना के लीव्स, दो चम्मच छोटी चम्मच गार्लिक के पेस्ट के, जिंजर पाउडर या शोंठ आधी छोटी चम्मच, फेनल सीड पाउडर या बादाम एक छोटी चम्मच, नमक एक छोटी चम्मच, हल्दी या लेदर आधी छोटी चम्मच और लाल मिर्च या वज़ल मरचांगन एक छोटी चम्मच। क्यूमिन सीड्स या ज़ीरा भी आप ऐड कर सकते हैं और बड़ी इलायची और छोटी इलायची के दाने। फिर देखिए हमने इसको अच्छे से मिन्स कर दिया है। अब आप इसको बोल में निकाल के रख देंगे। अब हम इसमें डाल देंगे दो अंडे। अच्छे से मिक्स करेंगे आप इसको। ये देखिए मिक्स करने के बाद ऊपर हल्का सा ज़ीरा स्प्रिंकल कीजिएगा और फ्रिज में रखिएगा आधा घंटा सेट डाउन होने के लिए। अब हमें इसके kofte बनाने हैं, तो हमने लिया ठंडा पानी। यहाँ पे पानी में आप हाथ डिप करेंगे, उससे आपको जो मिन्स है वो ज़्यादा चिपकेगा नहीं हाथ पे। आप पहले अच्छे से एक मिक्स करेंगे इसको, फिर आपको जितने छोटे या बड़े साइज़ के kofte चाहिए उतनी बॉल पिंच आउट करके अच्छे से राउंड kofte बना के रख देंगे। तो ये देखिए जितने आपको छोटे बड़े kofte चाहिए उतने बना के आप रख देंगे सारे kofte सेम वे में एक प्लेट पे। सारे kofte बना के रख दिए हैं हमने। अब हम लेंगे मस्टर्ड ऑयल या कश्मीर तेल एक पैन में, और जब वो गर्म हो जाएगा उसमें स्मोक निकल जाएगी, फिर हम उसमें ऐड कर देंगे kofte फ्राई होने के लिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये गर्म हो चुके हैं तेल, तो इसमें हम डाल देंगे kofte. अभी हमने फ्लेम रखी थी पहले हाई, लेकिन kofte ऐड करके हम फ्लेम कर देंगे लो या सिम। इसको ज़रूरी आपको सिम पे फ्राई करना है कोफ्तों को। अगर आप इनको हाई फ्लेम पे फ्राई करेंगे तो ये जल्दी से ब्राउन हो जाएंगे आउटर लेयर, लेकिन अंदर से पूरे कच्चे रह जाएंगे। इसीलिए इनको ज़रूरी आपको सिम पे या लो फ्लेम पे फ्राई करना है ताकि ये अंदर तक पूरा फ्राई हो जाए। सारे kofte फ्राई करके निकाल दिए प्लेट पे। ये चना है या chickpeas, ये हमने ओवरनाइट सोक करके रखा था, ये देखिए। तो ये ओवरनाइट सोक करके अच्छे टेस्ट के बन जाते हैं, कुक करना easy होता है। दो कप हमने अभी चिकपी लिया है या चने की दाल जो ओवरनाइट सोक थी प्रेशर कुकर में। पानी ऐड किया है, साथ में गार्लिक का पेस्ट एक छोटी चम्मच, नमक टेस्ट के हिसाब से। फिर ऐड कर देंगे आप दालचीनी की स्टिक एक।
तीन छोटी इलायची निचल, दो बड़ी इलायची बडल, दो से चार लौंग या रौंग। लिड क्लोज करके पाँच छः विसल तक कुक करेंगे या जब तक एटी परसेंट तक ये कुक हो जाए। ये देखिए, लिड ओपन करके आप चेक कर सकते हैं कि चने सॉफ्ट हो चुके हैं या नहीं। यहाँ पे देख सकते हैं टूट रहे हैं। अब आप इनको अलग रख देंगे। हमने सेम मस्टर्ड ऑयल यूज़ किया है। अब इसमें डाल दिया हमने एक दालचीनी की स्टिक, प्रेशर कुकर में लिया है ये। दो छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची, दो लौंग, हल्का सा ज़ीरा और ये स्पाइसेस को हल्का सौते करेंगे आप। और फिर इसमें हम डाल देंगे दो चॉप किए हुए प्याज। तो ये तड़का तैयार कर रहे हैं हम दाल के लिए, इसमें प्याज ज़रूरी है। हमने सेम ऑयल यूज़ किया है यहाँ पे जिसमें हमने kofte फ्राई किए थे। अब डाल देंगे हम इसमें गार्लिक का पेस्ट एक छोटी चम्मच। गार्लिक को प्याज जब फ्राई हो रहे हैं फिर आप इसमें हल्का पानी ऐड करने के बाद डाल देंगे लाल मिर्च या वाज़ल मिर्च वांगन दो छोटी चम्मच। ये देखिए, अब आप लाल मिर्च को अच्छे से फ्राई करेंगे तेल पे, और क्योंकि पानी ऐड कर किया हमने ऑलरेडी तो इसलिए बर्न नहीं होगी। फिर आप इसमें ऐड कर दीजिएगा kofte जो आपने फ्राई करके रखे थे सेपरेट प्लेट पे। आप केयरफुली मिक्स करेंगे, ब्रेक नहीं करने हैं kofte. तो प्याज और kofte आप जब फ्राई करेंगे तो इसमें हम इसके बाद ऐड कर देंगे चने की दाल, वो हमने निकाल के रखी थी अलग स्टॉक से या रस से। देखिए, ऐसा तेल पे हल्का सा फ्राई करने से इनमें फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा, चाहे वो दाल है या kofte हैं। तो इसीलिए हमने kofte भी इसमें डाल दिए और दाल भी डाल दी इसमें। हल्का सा ऑयल पे आप फ्राई करेंगे इनको प्याज और मिर्ची के साथ, तो फ्लेवर्स आपस में इंकॉर्पोरेट हो जाएंगे। देखिए, तोड़िएगा नहीं दाल और चने को, अच्छे से हल्का सा बस फ्राई कीजिएगा। फिर हम इसमें डाल देंगे जो ये चने का रस है या स्टॉक जिसमें हमने इसको बॉईल किया था, वो ऐड कर देंगे। हल्का पानी आप और ऐड कर दीजिएगा अगर कम लग रहा होगा। इस स्टेज पे आप नमक एडजस्ट कर सकते हैं इसमें। फिर डाल देंगे हम बाकी स्पाइसेस। तो यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ अब पहले जिंजर पाउडर या शूंठ आधी छोटी चम्मच, फैनल सीड पाउडर या बादियान एक छोटी चम्मच और हल्दी या लेदर आधी छोटी चम्मच। लाल मिर्च हम पहले ही तेल पे ऐड कर चुके थे। सारे स्पाइसेस को आप ऐड करने के बाद मिक्स करेंगे।
तो ये देखिए, इसमें हमने स्टॉक भी इनफ ऐड कर दिया है। अब हम इसमें डाल देंगे हल्की सी कसूरी मेथी या ड्राइड फेनुग्रीक लीव्स। ये बहुत अच्छा टेस्ट देगा आपकी चने की दाल में। तो हल्का सा आप हाथ से इसको ऐड करेंगे क्रश करके। एक छोटी चम्मच से कभी कम ऐड कर दीजिएगा, ज़्यादा नहीं कीजिएगा, तीखा बन जाएगा। तो ये देखिए हमने हल्का सा ऐड कर दिया इसमें कसूरी मेथी। मिक्स करके अब हम प्रेशर कुकर की लिड क्लोज़ करेंगे। तो अब आप इसको एक दो विसल्स तक कुक करेंगे जब तक कि हंड्रेड परसेंट तक चने जो है वो कुक ना हो जाए और जो kofte हैं वो भी सॉफ्ट ना हो जाए। फिर हम लिड ओपन करके चेक करेंगे। तो ये देख सकते हैं आप, आपके चने और kofte तैयार हैं। इसको winter में बहुत मज़ा आता है, एंजॉय कीजिएगा आप। यहाँ पे आप देख सकते हैं कितने tasty लग रहे हैं ये। ये हॉट स्टीम्ड राइस के साथ, चावल के साथ हम इंजॉय करते हैं। आप चाहे तो इसको दाल चपाती के साथ भी खा सकते हैं। और फीडबैक हमें ज़रूर सेंड कीजिएगा, पिक्चर्स क्लिक करके recipe बना के हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम।